टेंशन में भी आ गया था और मैं सोचने लग गया था कि पता नहीं किस कारण से ये इंक्रीज हुआ है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में मेरा जो क्रिएटिनिन है वो आपको मैं बताऊंगा कि मेरा जो क्रिएटिनिन है वो कितना रहता है। दोस्तों मेरे किडनी ट्रांसप्लांट को 2.5 साल कंप्लीट हो चुके हैं और मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। दोस्तों अभी मैं पीछे डॉक्टर के पास फॉलोअप के लिए गया था तो उस टाइम पर मेरे चेकअप हुए वहाँ पर, तो मेरा जो क्रिएटिनिन था वो 1.3 आया था दोस्तों। और यह पहली बार हुआ है 2.5 साल के दौरान कि मेरा जो क्रिएटिनिन है 1.0 से बढ़ करके 1.3 तक गया है। नहीं तो मेरा जो क्रिएटिनिन है वो 0.9 और 1.0 पर ही रहता है। दोस्तों जब मैंने इसके बारे में डॉक्टर से बात की तो मेरे डॉक्टर ने कहा कि क्रिएटिनिन आपका नॉर्मल है और जैसा कि 2.5 साल के दौरान पहली बार 1.3 पर गया है तो हम एक इसका अल्ट्रासाउंड करवा के देखते हैं। डॉक्टर साहब ने मेरा एक किडनी का अल्ट्रासाउंड लिखा था और करीबन 1.5 घंटे के बाद में हमें अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट आ गई थी और डॉक्टर ने रिपोर्ट को देखने के बाद में बता दिया कि आपकी किडनी का जो साइज़ है वो बिल्कुल ठीक है और आपके रिपोर्ट भी सभी ठीक है। और जो नॉर्मल क्रिएटिनिन होता है वो 1.5 तक हम मानते हैं और कई केस के अंदर तो 1.8 भी हो सकता है अगर वो स्टेबल हो तो। दोस्तों जब मैंने इसका कारण पूछा तो मेरे डॉक्टर ने मेरे को बताया कि हो सकता है कि आपने पानी कम पिया हो या फिर आपका जो लाइफस्टाइल है, आपका जो डेली का रूटीन है उसके अंदर हमने कुछ चेंजिंग किया हो। दूसरा इसके अलावा कई बार यह भी होता है कि जो रिपोर्ट करवाते हैं तो उसके अंदर 5-10 पॉइंट का अप डाउन कई बार हो जाता है जब रिपोर्ट टेक्नीशियन जब रिपोर्ट बनाता है। तो दोस्तों इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट तो यह होता है कि हमारी जो किडनी खराब होने का जो कारण रहा है, जैसे बीपी है या फिर शुगर है, तो एक तो वो कंट्रोल होना चाहिए। दूसरा एक हेल्दी डाइट को हमें फॉलो करना चाहिए। दूसरा हमें 4 से 5 लीटर पानी डेली जरूर पीना चाहिए। दोस्तों जैसे कि अभी गर्मी का मौसम है तो इसमें हमें लिक्विड को ज़्यादा लेना चाहिए और हमें डेली अपना जो सुबह मॉर्निंग और इवनिंग की जो सैर है वो ज़रूर करनी चाहिए। दोस्तों डॉक्टर ने मेरे को ये भी बताया था कि आप करीबन 2-3 बार इसको मॉनिटर ज़रूर करें हर 2 दिन के बाद में, जिससे पता लग जाएगा कि जो हमारा जो क्रिएटिनिन है ये 1.3 से आगे बढ़ तो नहीं रहा है। तो मैंने हर 2 दिन के बाद में इसको डायरी किया है तो जो मेरा क्रिएटिनिन है वो इंक्रीज नहीं हुआ है बल्कि डाउन ही आया है और अभी जो मेरा क्रिएटिनिन है वो 0.9 है।
तो दोस्तों जो लोग ये जानना चाहते हैं कि जो मेरा क्रिएटिनिन है, तो मेरा क्रिएटिनिन 0.9 टू 1.0 पर ही रहता है। और ये पहली बार हुआ था कि 1.3 मेरा आया था, तो उस टाइम मैं टेंशन में भी आ गया था और मैं सोचने लग गया था कि पता नहीं किस कारण से ये इंक्रीज हुआ है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो सभी टेस्ट मेरे हो चुके हैं और अभी कोई डरने वाली बात नहीं है। तो सबसे इम्पोर्टेंट तो है कि आप अपना बीपी है या फिर शुगर है उसको कंट्रोल रखें, एक हेल्दी डाइट लें और ज़्यादा से ज़्यादा आप लिक्विड लें या फिर पानी आप ज़्यादा पिए। दोस्तों दूसरा कि इस टाइम पर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है क्योंकि फसलों की कटाई का सीजन चल रहा है, तो एक आप मास्क का प्रयोग ज़रूर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो को मैं यहीं समाप्त करना चाहूँगा और जल्द ही मिलूंगा एक नए एक्सपीरियंस के साथ में। तो तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, नमस्कार।